बच्चों, आज हम क्लास सेवेंथ संस्कृत में तीसरा पाठ पढ़ेंगे। आप सभी बच्चे अपनी संस्कृत की किताब निकाल कर तैयार हो गए होंगे। सब बच्चे मेरे साथ ध्यान देकर पढ़ेंगे। तृतीय पाठ है स्वावलंबनम। तीसरे पाठ का नाम क्या है बच्चों? स्वावलंबनम। ठीक है। संख्यावाची शब्दाः तद एतद शब्दौ च। संख्यावाची शब्दाः यानी जो संख्या को दर्शाते हैं ऐसे शब्द। यह आप लोगों ने क्लास सिक्स में पढ़ा था संख्यावाची और क्रमवाची शब्द। मैं आपको एक बार वापस बता देता हूँ। संख्यावाची शब्द वे शब्द होते हैं जिनसे हमारे को किसी वस्तु की संख्या के बारे में जानकारी मिले, और क्रमवाची शब्द वे शब्द होते हैं जिनसे हमें किसी वस्तु के स्थान के बारे में पता चले। उदाहरण के तौर पे एक कक्षा में 20 विद्यार्थी हैं। अब हम उन 20 विद्यार्थियों को कई प्रकार से गिन सकते हैं। आगे से शुरू होकर पीछे तक बच्चों की संख्या को गिनते हुए चलें, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ऐसे करते हुए 20 तक पहुँचें, या पीछे से शुरू होते हुए आगे आएँ, किसी एक तरफ से शुरू होते वक्त दूसरी तरफ जाएं, या फिर पहले केवल लड़कों की संख्या गिन लें, फिर बाद में लड़कियों की संख्या गिनें। इस प्रकार हम 20 तक गिन सकते हैं। इसे हम संख्यावाची बताएंगे कि इससे हमारे को क्या पता चला कि कक्षा में 20 विद्यार्थी हैं, ये संख्यावाची है। वहीं हमें अगर इन 20 विद्यार्थियों को क्रमवाची से दर्शाना हो तो क्या करना होता है, हम इनको रोल नंबर वाइज, यानी पहले पे कौन है, दूसरे पे कौन है, तीसरे पे कौन है, ऐसे फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये जो होता है वो हम क्रमवाची शब्द कहलाते हैं। तो इस पार्ट में जो आया है वे संख्यावाची शब्दों का प्रयोग हुआ है। इसके साथ साथ तद और एतद शब्दों के जो शब्द रूप हैं उनका प्रयोग हुआ है। ठीक है, आइए इस पाठ को पढ़ते हैं। कृष्णमूर्ति श्रीकंठश्च मित्रे आस्ताम। श्रीकंठस्य पिता समृद्धः आसीत्, अतः तस्य भवने सर्वविधानि सुखसाधनानि आसन्। तस्मिन् विशाले भवने चत्वारिंशत् स्तम्भाः आसन्। ये देखिए बच्चों, चत्वारिंशत् एक संख्यावाची शब्द है। तस्य अष्टादश प्रकोष्ठेषु पञ्चाशत् गवाक्षाः चतुश्चत्वारिंशत्। ध्यान से पढ़िएगा, चतुष, ध्यान से देखिए वापस, चतुष चत्वारिंशत्। एक साथ पढ़ते हैं, चतुश्चत्वारिंशत् द्वाराणि षट्त्रिंशत् विद्युत व्यजनानि च आसन्। तत्र दश सेवकाः निरन्तरं कार्यं कुर्वन्ति स्म। परं कृष्णमूर्तेः माता पिता च निर्धनौ कृषक दंपती। तस्य गृहम् आडंबरविहीनं साधारणञ्च आसीत्। ये शब्द देखिए बच्चों, आडंबर विहीनम। आगे आ जाइए नेक्स्ट पैराग्राफ। एकदा श्रीकंठः तेन सह प्रातः नववादने तस्य गृहम् आगच्छत्। तत्र कृष्णमूर्तिः तस्य माता पिता च स्वशक्त्या श्रीकण्ठस्य आतिथ्यम् अकुर्वन्। एतद् दृष्ट्वा श्रीकण्ठः अकथयत्, मित्र, अहं भवतां सत्कारेण संतुष्टोऽस्मि। ध्यान दीजिए शब्द पर, संतुष्टोऽस्मि। केवलम् इदमेव मम दुःखं यत् तव गृहे कोऽपि भृत्यः नास्ति। मम सत्काराय भवतां बहु कष्टं जातम्। मम गृहे तु बहवः कर्मकराः सन्ति।
तदा कृष्णमूर्तिः अवदत्, मित्र, ममापि अष्टौ कर्मकाराः सन्ति। ते च द्वौ पादौ, द्वौ हस्तौ, द्वे नेत्रे। नेक्स्ट पेज बच्चों, द्वे श्रोत्रे इति। एते प्रतिक्षणं मम सहायकाः, किन्तु तव भृत्याः सदैव सर्वत्र च उपस्थिताः भवितुं न शक्नुवन्ति। त्वं तु स्वकार्याय भृत्याधीनः। यदा यदा ते अनुपस्थिताः तदा तदा त्वं कष्टम् अनुभवसि। स्वावलम्बने तु सर्वदा सुखमेव न कदापि कष्टं भवति। श्रीकण्ठः अवदत्, मित्र, तव वचनानि श्रुत्वा मम मनसि महती प्रसन्नता जाता। अधुना अहमपि स्वकार्याणि स्वयमेव कर्तुम् इच्छामि। भवतु सार्धद्वादशवादनमिदम्। ये शब्द देखिए बच्चों, बड़ा आया है, टुकड़ों में पढ़ेंगे। सार्ध द्वादश वादनम इदम। अब एक साथ पढ़ते हैं बच्चों, सार्ध द्वादश वादनम इदम। ठीक है, वापस पढ़ते हैं भवतु से। भवतु सार्ध द्वादश वादनम इदम सांप्रतम गृहं चलामि।
ठीक है बच्चों, ये हमारा इस पाठ का हमने रीडिंग लगाई है। आपके आज के दो होमवर्क हैं। पहला है कि आपको इस पाठ की जैसे मैंने रीडिंग लगवाई है वैसे आपको रीडिंग लगानी है, और उसके बाद में ये जो शब्दार्थ दे रखे हैं इस पेज पे और नेक्स्ट पेज पे जो भी हैं वे आपको अपनी संस्कृत की कॉपी में करने हैं। ठीक है बच्चों, आज की हमारी संस्कृत की क्लास यहीं समाप्त होती है।